नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TARGET TET 1 पे। मैं हूं अमृता और आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम बात करने वाले हैं टेरिडोफाइट्स यानी कि selaginella के गैमेटोफाइट जनरेशन से लेकर के फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस के बारे में। ये, ये टॉपिक यानी कि selaginella fertilization आप सभी के TGT biology, LT grade, GIC, PGT, MSc, BSc, NEET और क्लास ट्वेल्थ के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप भी हमारे साथ मिल करके अकॉर्डिंग टू सिलेबस बायोलॉजी की स्टडी करना चाहते हैं, डीप स्टडी करना चाहते हैं, तो ज़रूर जुड़े हमारे यूट्यूब चैनल TARGET TET 1 के साथ में। और सब्सक्रिप्शन के बाद आपको नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना है, जिसके द्वारा आप हमारे द्वारा दी गई लेटेस्ट अपडेशन को अपने यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं। इसके साथ ही अगर आप हमारे telegram channel के माध्यम से हमसे इंटरेक्ट करना चाहते हैं, डेली study material, पीडीएफ और क्वेश्चनर लेना चाहते हैं, तो ज़रूर जुड़े हमारे telegram channel target TGT PGT biology के साथ में, जहां पर आपको कई सारे पीडीएफ, study material और क्वेश्चनर मिलेंगे। हमारे चैनल से जुड़ करके जो पीडीएफ है वो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगे आपके एग्जाम्स के लिए। तो चलिए, ये तो थी जनरल इन्फॉर्मेशन जिसके द्वारा आप अपने तैयारी के स्तर को और भी ज़्यादा व्यापक बना सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को, यानी कि बेसिकली हम रिप्रोडक्शन के बारे में डिस्कस कर रहे थे। तो रिप्रोडक्शन के अंदर हमने बात की थी गैमेटोफाइटिक जनरेशन के बारे में और अब हम बात करेंगे फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस के बारे में, यानी कि गैमेटोफाइटिक जनरेशन टू फर्टिलाइजेशन। चलिए तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे डेवलपमेंट ऑफ आर्चिगोनियम के बारे में। आर्चिगोनियम जिसे आप जनरली आर्किगोनियम के नाम से भी प्रोनाउंस करते हैं। तो देखिए इसका प्रोसेस स्टार्ट कहाँ से होता है। कुछ सेल्स जो कि फीमेल प्रोथैलस के बिल्कुल एपेक्स पे होती हैं, ये आर्चिगोनियल इनिशियल की तरह परफॉर्म करने लगती हैं, की तरह फंक्शन करने लगती हैं। अब देखिए सुपर, ये एक सुपरफिशियल सेल होती है आर्ची, आर्चिगोनियल इनिशियल। ये होता क्या है कि सेल का एक गुच्छा होता है, मान लीजिए इस टाइप की सेल्स हैं, तो ये सभी क्या है, वेजिटेटिव सेल। इन्हीं में से कोई सेल एक सुपरफिशियल सेल जिसे आर्चिगोनियल इनिशियल की तरह एक्ट करने लगती है और फर्दर डिविजन्स के बाद ये आर्चिगोनिया को डेवलप करती है। ठीक है, ईच आर्चिगोनिया डेवलपमेंट के एक, यानी कि हर आर्चिगोनिया डेवलपमेंट के बाद एक सिंगल सुपरफिशियल सेल जिसे फीमेल प्रोथैलस कहा जाता है, ये एपिकल रीजन पे सिचुएटेड होती है, जिसे आर्चिगोनियल इनिशियल कहा जाता है। ठीक है, बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। आगे देखिए, यही जो आर्चिगोनियल इनिशियल है ये ट्रांसवर्सली डिवाइड करती है और एक अपर प्राइमरी कवर सेल्स को जन्म देती है। यानी कि इस तरीके से अगर ये सेल्स, बीच वाली सेल जिसे आर्चिगोनियल इनिशियल कहा गया है, ये इस तरीके से डिवाइड होती है। अपर जो सेल है वो कवर सेल के नाम से जानी जाती है और लोअर सेल को लोअर सेंट्रल सेल के नाम से जाना जाता है।
ये सेल जिसे कि प्राइमरी कवर सेल कहा जाता है, ये दो वर्टिकल डिविजन्स में राइट एंगल्स में डिवाइड करती है। राइट एंगल मतलब ये देखिए आपका सेल है, ये कुछ इस प्रकार, ये कुछ इस प्रकार से डिवाइड हुई। अब देखिए राइट एंगल डिवीजन का मतलब क्या होता है, बहुत ही माइन्यूटली चीज़ों को समझिएगा क्योंकि आपके बीएससी एमएससी लेवल में ये सारी चीज़ें डीप में बताई जाती हैं। देखिए इस प्रकार से पहले ये इस प्रकार से यहाँ डिवाइड होता है, फिर इस प्रकार से, तो आप देखेंगे यहाँ पे एक राइट एंगल बनता हुआ नजर आता है, ठीक है। तो यही होता है राइट एंगल डिवीजन, ठीक है। आगे देखिए, आगे चल करके यानी कि राइट एंगल डिवीजन के बाद चार सेल्स का निर्माण होता है, दो सेल ऊपर और दो सेल नीचे, ठीक है। और ट्रांसवर्सल, ट्रांसवर्स डिवीजन के बाद एक जो नेक है, सॉरी एक सेल जो है यहाँ पे, ये जो दो टीयर और चार चार जो सेल्स होती हैं यहाँ पे डेवलप होती है, ठीक है। ये दो टीयर आप देख रहे हैं और चार सेल्स, ठीक। जो सेंट्रल सेल है जिसे आप ये कह रहे थे, ये सेंट्रल सेल के नाम से जानी जाती है। तो यही जो सेंट्रल सेल है अगेन डिवाइड करती है to form an upper primary neck canal cell, ठीक है। ये क्या करती है, upper primary neck canal cell को का प्रोडक्शन करती है या उसे बनाती है, और एक लोअर प्राइमरी वेंडर सेल के नाम। तो ये देखिए एक पहली सेल है, ये क्या बनी, ये बनी नेक कैनाल सेल, और जो लोअर है वो क्या बनी, वेंडर सेल, ठीक है। बहुत ध्यान से इन टर्म्स को समझिएगा, very important it is for your BSc and MSc exams, ठीक है। TGT biology के लिए भी बेहद ही इंपॉर्टेंट है, अगर आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो this is also helpful for your guys. आगे चल करके देखिए कि यहाँ जो सिंगल नेक कैनाल सेल होती है ये लेटर ऑन डिवाइड करती है और वेंट्रल कैनाल सेल और एग सेल का प्रोडक्शन करती है, जैसे कि आप इमेज में देख रहे हैं, ठीक है। ये देखिए आर्चिगोनियल इनिशियल है, ये देखिए आर्चिगोनियल इनिशियल आगे चल करके ये इस तरीके से डिवाइड करती है और दो नेक इनिशियल्स की फॉर्मेशन करती है और एक सेंट्रल सेल का। अब यहाँ पे राइट एंगुलर डिवीजन होती है, यानी कि कुछ इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पे ये जो बनती है इसे कहा जाता है नेक इनिशियल, और ये जो लोअर रीजन है इसको प्राइमरी नेक कैनाल सेल के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे इतना जो स्ट्रक्चर है ये इनिशियल डिवीजन का प्रोसेस है। अगले प्रोसेस में आप देखेंगे इमेज नंबर ई से, यहाँ पे जो एग सेल है, तीन एग सेल्स का प्रोडक्शन होता है, और सॉरी एक एग सेल का प्रोडक्शन होता है जो कि बिल्कुल लोअर में प्रेजेंट होता है, और it is comparatively larger than ventral और नेक कैनाल सेल। तो साइज काफ़ी सर्कुलर स्फेरिकल होता है और जनरली लार्जर होता है in in comparison with neck canal cell और वेंट्रल कैनाल सेल, ठीक है। तो यहाँ पे आपने एक स्ट्रक्चर देखा। अच्छा, आगे के प्रोसेस में क्या होता है कि जो एग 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 सेल है वो बिल्कुल लोअर पोर्शन में मूव कर जाता है, और जो अपर सेल्स होती हैं ये आगे चल कर के नेक कैनाल सेल जो है उसका प्रोडक्शन करती है, जो कि एक फ्लास्क शेप्ड होता है, जैसा कि आपने प्रीवियस वीडियोस में देखा था।
तो यहाँ पर आगे चल करके जो नेक सेल है ये फर्दर और डिवाइड करती है, that results in four neck canal cells. और जो सेंट्रल रीजन है जहाँ पर वेंडर सेल्स थी वो कवर करके रखती हैं एग को। एग को कवर करने का मतलब कि ये नरिशमेंट देती हैं for the development of egg. तो इतना जो प्रोसेस है मेरे ख्याल से समझ आया होगा और यही था पूरा डेवलपमेंट ऑफ आर्चिगोनियम का प्रोसेस। आगे देखिए फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। तो फर्टिलाइजेशन जैसे कि टेरिडोफाइट्स का एक इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है कि fertilization process is carried with the process with the presence of water. तो water is necessary to carry out the process of fertilization. और यहाँ पे uh, एक चीज़ और आपको ध्यान ध्यान रखना है कि एंथ्रोजोइड्स जो होते हैं यहाँ पे फ्लैजिलेटेड होते हैं, यानी कि दो फ्लैजिला उनके पास होता है, एक छोटा फ्लैजिला होता है और एक बड़ा। तो ये फ्लैजिला क्या होते हैं, लोकोमोटरी ऑर्गन्स होते हैं। तो फ्लैजिला स्विम करके आर्चिगोनियम के नेक तक पहुंचता है और नेक सेल्स जो होती हैं ये क्या होती हैं, धीरे धीरे डिमिनिश हो जाती हैं, धीरे धीरे ख़त्म हो जाती हैं और एक पैसेज क्रिएट होता है for the movement of antherozoids. बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है यहाँ पे। और यहाँ पर एक न्यूक्लियस का फॉर्मेशन, जैसे ही मतलब जो एंथ्रोजोइड्स हैं वो फ्लास्क नेक सेल से बिल्कुल अंदर जाती हैं, जो न्यूक्लियस है वो फ्यूज़ कर जाता है एग के साथ में, ठीक है। जो ये फीमेल एग है ये फ्यूज़ कर जाता है एंथ्रोजोइड्स के न्यूक्लियस के साथ में और यहाँ पर एक जाइगोट की फॉर्मेशन होती है। नेक्स्ट स्टेप में आप क्या देखेंगे कि एक फर्टिलाइज्ड एग आपको नज़र, फर्टिलाइज्ड एग का फॉर्मेशन होता है जो कि जो कि अपने किनारे एक वॉल की सिक्रीशन करता है। और यहाँ पे एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि जो जाइगोट है या जो ऊस्पोर है ये किस टाइप का होता है, तो डिप्लॉय डिप्लॉयड स्टेज में नज़र आता है, ठीक है। तो जाइगोट इज़ ऑलवेज डिप्लॉयड क्योंकि यहाँ पे आर्ची फीमेल और मेल गैमेट के फ्यूजन के बाद जनरली जाइगोट ये डिप्लॉयड केस में ही नज़र आता है। जो गैमेटोफाइटिक जनरेशन होती है ये एंड होती है एक स्पेसिफिक एक स्पेसिफिक स्टेज पे, और यही होता है जिस स्टेज पे फर्टिलाइजेशन ख़त्म होती है वहीं से स्टार्ट होता है स्पोरोफिटिक जनरेशन का प्रोसेस, ठीक है। तो कुछ स्पीशीज़ के अंदर जैसे कि selaginella इंटरमीडिया के अंदर जो एग है का डेवलपमेंट है ये एम्ब्रियो के अंदर ना हो करके विदाउट फर्टिलाइजेशन होता है। तो एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है आपके जानने के लिए। और ये जो ये जो फेनोमेनन है जहाँ पर कि बिना एक डेवलपमेंट के एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो जाता है विदाउट फर्टिलाइजेशन, तो इसे पार्थेनोजेनेसिस का नाम दिया जाता है। तो पार्थेनोजेनेसिस क्या होता है, without fertilization development of embryo, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट टर्म्स है, इसे आपको ध्यान रखना है। आपके एग्जाम्स में आ भी सकता है कि किस टेरिडोफाइट के केस में पार्थेनोजेनेसिस देखने को मिलती है, तो वो होता है selaginella, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। आगे देखिए एम्ब्रियो एम्ब्रियो डेवलपमेंट यानी कि यंग स्पोरोफाइट का डेवलपमेंट कैसे होता है, चलिए बात करते हैं। तो एम्ब्रियो का जो डेवलपमेंट है ये ऊस्पोर ऊस्पोर के डेवलपमेंट के साथ में स्टार्ट होता है। तो oospore is the initial stage of sporophytic generation. अब आगे देखिए, during the process of development यहाँ पे जो एम्ब्रियो होता है यानी कि जो जाइगोट होता है, ठीक है, यहाँ पे ऊस्पोर सबसे पहले डिवाइड होता है, या जो जाइगोट है होता है वो पहले ट्रांसवर्सली डिवाइड करता है और उसके बाद अपर सस्पेंसर सेल यानी कि डिवाइड होने, देखिए जैसे ऊस्पोर है ये दो पार्ट्स में डिवाइड किया, अपर पोर्शन है उसे आप अपर सस्पेंसर इनिशियल कहेंगे यानी कि एपी बेसल सेक्शन के नाम से जानेंगे, और जो लोअर पोर्शन है इसे एक लोअर एम्ब्रियो इनिशियल यानी कि हाइपोबेसल सेल के नाम से जाना जाता है। यानी कि ऊस्पोर जब डिवाइड करता है तो अपर और लोअर दो सेक्शंस में डिवाइड करता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ जो सस्पेंसर सेल है जिसे कि एपीबेसल सेल कहा जाता है, ये फर्दर डिवाइड करती है सभी डायरेक्शंस में और एक मल्टी सेलुलर सस्पेंसर के तरह एक टफ्ट यानी कि गुच्छा जो है उसका फॉर्मेशन करती है कुछ इस प्रकार से, ठीक है। अब ये टफ्ट है आगे चल करके एम्ब्रियो डिवेलपिंग एम्ब्रियो को एक फीमेल गैमेटोफाइटिक टिश्यू के रूप में कन्वर्ट कर देता है और यही ये जो फीमेल गैमेटोफाइटिक टिश्यू है ये इसको क्योंकि ये फर्दर डेवलप कर रहा है तो इसको इसका नरिशमेंट की ज़रूरत होती है, तो इसके जो जो नरिशमेंट का इसका जो फंक्शन होता है वो होता है एम्ब्रियो को नरिशमेंट प्रोवाइड करना, ठीक है। आगे देखिए जो एम्ब्रियो इनिशियल है वो फर्दर दो वर्टिकल डिविजन्स में डिवाइड होते हैं राइट एंगल्स में, यानी कि पहले यहाँ डिवाइड होगा फिर यहाँ डिवाइड होगा, ठीक है। इसके बाद इनमें से जो ये जो चार सेल्स आप देख रहे हैं इनमें से इन चार सेल्स में से एक ऑब्लिक वॉल जो होती है इनकी फॉर्मेशन होती है जिसे शूट इनिशियल के नाम से जाना जाता है। आगे चल कर के ये जो सेल है, सेल का शूट इनिशियल जो है वो डिवाइड होता है और स्पोरोफिटिक जो पोर्शन है ट्रांसवर्सली दो टीयर्स के रूप में यहाँ पे आपको नज़र आते हैं। तो दो टोटल आपने देखा चार सेल्स होती हैं और यहाँ पे दो टीयर यानी कि एक टीयर यहाँ पे एक टीयर यहाँ पे, दो टीयर्स नज़र आते हैं और चार सेल्स नज़र आती हैं, ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट सेक्शन था यहाँ पे फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस के बाद एम्ब्रियो डेवलपमेंट का प्रोसेस। अब देखिए इमेज की हेल्प से आप समझिए। तो सबसे पहले होता क्या है, इमेज में आप देख रहे हैं, अगर आप तो आपको थ्योरी के बेसिस में नहीं समझ आया तो एक इमेज है, इमेज की हेल्प से आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। देखिए अब तक अगर आपने थ्योरेटिकल पोर्शन से नहीं समझा तो अब इमेज की हेल्प से समझ लीजिए। इमेज आप सभी की स्क्रीन पे है। तो दोस्तों प्रोसेस स्टार्ट होता है, ये जाइगोट है आप सभी की स्क्रीन पे। जाइगोट है पेरिक्लाइनली डिवाइड करता है और दो सेल्स का प्रोडक्शन होता है। यहाँ पे ऊपर की सेल को सस्पेंसर सेल कहा जाता है, एपीबेसल, और ये जो लोअर सेल है इसे एम्ब्रियोनिक सेल के नाम से जाना जाता है। अच्छा, यहाँ जो सस्पेंसर सेल है एज इट इज़ रह जाती है और नीचे की एम्ब्रियोनिक सेल छः सेल्स के रूप में डिवाइड करती है, यानी कि एक राइट एंगुलर डिवीजन आपको नजर आएगा कुछ इस प्रकार से। ये सेल है, इसने अपने आप को पहले ऐसे डिवाइड किया और उसके बाद इस तरह इस प्रकार खुद को डिवाइड किया, तो आपको यहाँ पे एक राइट एंगल बनता हुआ नजर आएगा, ठीक है। ऐसे देखिए इस प्रकार से, सॉरी इमेज को क्लियर कर देते हैं, फिर ये चीज़ें और, और भी ज़्यादा क्लियर होंगी आपको। ये देखिए एक सेल है, हम सिर्फ इस सेक्शन की बात कर रहे हैं, ठीक है। ये सेक्शन सस्पेंसर सेल ने अभी डिवाइड नहीं किया तो इसलिए इसको अभी आप स्किप कर सकते हैं। अभी इस लोअर सेक्शन को देखिए, तो यहाँ पे सेल ने क्या किया, पहले इस तरीके से डिवाइड किया, फिर इस तरीके से खुद को डिवाइड किया। अब देखिए आपको एक ऐसा नज़र आएगा, एक दो तीन चार, फोर सेल स्टेज। अब ये जो लोअर सेक्शन है ये फिर से अपने आप को डिवाइड करता है और अब यहाँ पे आपको सिक्स सेल स्टेज नज़र आएगी, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर यहाँ पे देख रहे हो, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट स्टेज में आप क्या देखेंगे कि यहाँ पर ये जो थर्ड सेक्शन है आपका, ठीक है, ये फर्स्ट सेकंड और ये जो थर्ड सेक्शन है ये कुछ तिरछे खुद को डिवाइड करता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है। अब ये क्योंकि आपको ये जो सेल्स हैं डिवाइड करती हुई नजर आएंगी, तो एफ सेक्शन में आप क्या देखेंगे कि एक कटिंग टाइप की सेल है, उसका यहाँ पे वहाँ पे डिवीजन होता है कटिंग टाइप का। ये कटिंग टाइप सेल का सबसे बड़ा रोल ये होता है कि इसी डिवीजन के बाद एक सेल का टफ्ट यानी कि गुच्छा जैसा नज़र आता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है। अब ये गुच्छे जैसा जो सेल है यानी कि सेल का टफ्ट जो होता है, यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट सेक्शन आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ जो इंटरनल सेक्शन है, ठीक है, ये क्या होता है, इंटरनल सेक्शन है एपिकल सेल कहलाता है और आउटर सेक्शन कॉटिलेडन कहलाता है। कॉटिलेडन मतलब शूट सेक्शन जहाँ से डेवलप करता है, ठीक है। अब देखिए suspensor cell as it is रही और नीचे का सेक्शन देखिए कैसे बढ़ा। नीचे के सेक्शन ने खुद को एक फूट टाइप का स्ट्रक्चर बनाया, ठीक है, शेप है फूट का, इसे फूट आप नहीं कहोगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो सेक्शन है डिविजन डिवाइड किया इसने, तो अपर जो लेयर है वो लीफ बनाती है, लोअर बनाती है एपेक्स, और बिल्कुल नीचे का सेक्शन है वो फूड बनाता है, ठीक है। और ये फिर और फर्दर डिवाइड करता है तो इस टाइप का प्रोथैलस का यहाँ पे प्रोडक्शन होता है, ठीक है, सॉरी डेवलपमेंट होता है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से इतना जो स्ट्रक्चर है आप सभी को क्लियर हुआ होगा। अब देखिए कुछ ऐसे स्पीशीज़ होती हैं जैसे कि selaginella एपस और selaginella रुपेस्ट्रिस। यहाँ पे जो मेगा गैमेटोफाइट्स है ये कभी भी मेगास्पोरेंजियम से शेड नहीं होता, यानी कि वहाँ से रिलीज नहीं होता और ये स्ट्रोबुलस के अंदर ही सस्पेंडेड रहता है। जो ऊस्पोर होता है वो कंप्लीट करता है अपनी डेवलपमेंट मेगास्पोरेंजियम के अंदर ही, और जो यंग एम्ब्रियो होता है ये सीडलिंग के रूप में डेवलप होता है और प्राइमरी रूट और प्राइमरी रूट का जैसे वहाँ से वहाँ से इमर्ज होता है और वैसे ही ये ग्राउंड के ऊपर जो है वो शेड करता है अपने आप को, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है आपको जानना। अब देखिए life cycle की बात करी जाए तो selaginella की जो life cycle है वो स्पोरोफिटिक प्लांट यानी कि टू एक्स और दो डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पोर्स का प्रोडक्शन करती है, माइक्रोस्पोर्स और मेगास्पोर, इसीलिए इसे हेट्रोस्पोरस प्लांट कहा जाता है। अदर वर्ड्स में आप कह सकते हैं कि हेट्रोस्पोरस मेगास्पोर और माइक्रोस्पोर दो अलग स्पोर्स का प्रोडक्शन है और इसीलिए सॉरी इसीलिए आपका क्या कहेंगे इसे हेट्रोस्पोरस प्लांट।
यही स्पोर्स जर्मिनेशन के बाद मेल और फीमेल गैमेटोफाइट का प्रोडक्शन करते हैं और इन टर्न आगे चल कर के स्ट्रोबुलस ऑफ द प्लांट जो है वो एंथ्रोजोइड्स और एग का प्रोडक्शन करता है। जो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स होते हैं फर्टिलाइजेशन के बाद वो जाइगोट के रूप में कन्वर्ट होते हैं आफ्टर फर्टिलाइजेशन और अगेन जर्मिनेशन के बाद ये स्पोरोफिटिक प्लांट को जर्म को जन्म देते हैं। और जो स्पोरोफिटिक प्लांट है और गैमेटोफाइटिक जनरेशन्स हैं ये अल्टरनेटली एक अल्टरनेटिवली एक दूसरे को फॉलो करते हैं और आगे चलकर आगे चल कर के स्पोरोफिटिक फेज जो है वो डोमिनेंट होता है ओवर गैमेटोफिटिक फेज। तो यहाँ पे हमने जो life cycle थी उसके बारे में एक रफ सा जो डिस्कशन था वो किया। अब तो दोस्तों यहाँ पे जितना भी इंपॉर्टेंट कंटेंट कंटेंट था selaginella को लेकर वो हमने डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी क्वेश्चन के बारे में जो selaginella को लेकर के आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं। तो ये है गाइस, आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो हमारे telegram channel का डिस्क्रिप्शन और ये पूरी डिटेल्स इसकी हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। वहाँ पर जा करके आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे क्लिक करके हमारे telegram channel के साथ में ऐड हो सकते हैं। तो दोस्तों यहीं पे हम अपनी वीडियो को ख़त्म ख़त्म करते हैं और मेरे ख्याल से आज का सेक्शन आपको बहुत पसंद आया होगा। तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।